हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे। आइए आपका अध्याय समांतर श्रेणियों में हम पढ़ रहे थे समांतर श्रेणियों के प्रथम n पदों का योग। किसी एपी के प्रथम n पदों का योग Sn निम्नलिखित सूत्र से प्राप्त होता है। Sn बराबर n बटा दो गुना दो a plus n minus a गुना डी। यदि n पदों वाली एपी का अंतिम पद L है तो इसके सभी पदों का योग निम्नलिखित सूत्र से भी प्राप्त किया जा सकता है। Sn बराबर n बटा दो गुना a plus L। कभी-कभी Sn को S से भी व्यक्त किया जाता है। निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए। हम वो सूत्र इस्तेमाल करके हम इसको हल करेंगे। प्रथम 1000 धन पूर्णांक और दूसरा है प्रथम n धन पूर्णांक। पहला देखिए, मान लीजिए s बराबर एक प्लस दो प्लस तीन अर्थात प्लस एक हज़ार है। एपी के प्रथम n पदों के योग के सूत्र Sn बराबर n बटा दो गुना a plus L का प्रयोग करने पर हमें प्राप्त होता है s एक हज़ार बराबर एक हज़ार बटा दो गुना एक प्लस एक हज़ार, जिसको हम हल करके 500 गुना एक हज़ार एक को हम लिख पाएंगे पाँच लाख पाँच सौ। अतः प्रथम एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग पाँच लाख पाँच सौ है। आइए अब अगला देखते हैं। अगला भाग है, मान लीजिए एस एन बराबर एक प्लस दो प्लस तीन प्लस एन, यहाँ ए है एक प्रथम पद और अंतिम पद एल जिसको हम एन ले रहे हैं। अतः एस एन बराबर होगा एन गुना वन प्लस एन बटा दो या एस एन बराबर होगा एन गुना एन प्लस एक बटा दो। इस प्रकार प्रथम एन धन पूर्णांकों का योग सूत्र एस एन बराबर एन गुना एन प्लस एक बटा दो से प्राप्त किया जाता है। दूसरा उदाहरण देखते हैं। टीवी सेटों का निर्माता तीसरे वर्ष में 600 टीवी तथा सातवें वर्ष में 700 टीवी सेटों का उत्पादन करता है। यह मानते हुए कि प्रत्येक वर्ष उत्पादन में एक समान रूप से एक निश्चित संख्या में वृद्धि होती है, ज्ञात कीजिए प्रथम भाग प्रथम वर्ष में उत्पादन, दूसरा दसवें वर्ष में उत्पादन, तीसरा प्रथम सात वर्षों में कुल उत्पादन।
इसका हल देखते हैं प्रथम भाग का। चूँकि प्रत्येक वर्ष उत्पादन में समान रूप से एक निश्चित संख्या में वृद्धि होती है, इसलिए पहले, दूसरे और तीसरे वर्षों में उत्पादित टीवी सेटों की संख्या एक एपी में होगी। आइए एनवे वर्ष में उत्पादित टीवी सेटों की संख्या को ए एन से व्यक्त करें। अतः ए तीन हमें दे रखा है 600 और ए सात दे रखा है 700, जिसको हम लिख पाएंगे ए प्लस दो डी बराबर छः सौ और ए प्लस छः डी बराबर सात सौ। अब इन दोनों को हम हल करते हैं। देखिए ए प्लस छः डी बराबर सात सौ और ए प्लस दो डी बराबर छः सौ। अगर हम इनको घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है, चार डी बराबर सौ। इसका मतलब डी कितना आ जाएगा, सौ बटा चार यानी पच्चीस। तो इसमें हल करने पर हमें डी आया पच्चीस और उसका मान यहाँ पे रखेंगे ए प्लस दो डी में तो हमें ए आ जाएगा पाँच सौ पचास। अतः प्रथम वर्ष में उत्पादित टीवी सेटों की संख्या पाँच सौ पचास है। अब ए दस हमें दे रखा है, ए प्लस नौ डी हो जाएगा जो बराबर है पाँच सौ पचास प्लस नौ गुना पच्चीस, जिसको हम हल करने पर पाएंगे सात सौ पिचहत्तर। अतः दसवें वर्ष में उत्पादित टीवी सेटों की संख्या सात सौ पिचहत्तर है। तीसरा भाग देखते हैं। एस सात हमें दिया है सात बटा दो गुना दो गुना पाँच सौ पचास प्लस सात माइनस एक गुना पच्चीस, जिसको हल करके हम पाते हैं सात बटा दो गुना एक हज़ार एक सौ प्लस डेढ़ सौ, जिसको हल करके हमें मिला चार हज़ार तीन सौ पिचहत्तर। अतः प्रथम सात वर्षों में कुल उत्पादित हुए सभी टीवी सेटों की संख्या चार हज़ार तीन सौ पिचहत्तर है। आइए किसी एपी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः सत्रह और तीन सौ पचास हैं। यदि सार्व अंतर नौ हैं तो इसमें कितने पद हैं और इनका योग क्या है। हमें प्रथम पद दिया हुआ है सत्रह और ए एन दिया हुआ है तीन सौ पचास और सार्व अंतर है नौ। हमारे पास सूत्र है ए एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। इसमें हम ए एन का मान रखते हैं तीन सौ पचास, ए का मान रखते हैं सत्रह और एन माइनस एक गुना नौ। इसको हल करके हम पाते हैं तीन सौ पचास बराबर आठ प्लस नौ एन। एन बराबर होगा तीन सौ बयालीस बटा नौ, जिसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा अड़तीस।
एपी का n पदों तक का योग एस एन बराबर एन बटा दो गुना ए प्लस ए एन द्वारा प्राप्त होता है। इसमें हम एस अड़तीस बराबर अड़तीस बटा दो गुना सत्रह प्लस तीन सौ पचास मान रखने पर हम प्राप्त करते हैं उन्नीस गुना तीन सौ सड़सठ, जो हमें मिलेगा छः हज़ार नौ सौ तिहत्तर। अतः इसमें अड़तीस पद हैं और इसका योग तीन हज़ार नौ सौ तिहत्तर है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। उस एपी के प्रथम 22 पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसमें डी है सात और बाईसवां पद एक सौ उनचास है। इसका मतलब हमें क्या निकालना है? एस बाईस निकालना है और हमें सार्वंतर दे रखा है सात और हमें ए बाईस भी दे रखा है एक सौ उनचास। इसका मतलब ए प्लस इक्कीस डी है एक सौ उनचास। अब देखिए हमने डी का मान रखा बच्चों, तो क्या मिला हमें? सात से गुना कर देते हैं, ये हम डी का ए का मान निकालेंगे, हमें मिलेगा दो। प्रथम पद है दो। अब हमें प्रथम पद पता है और हमें सार्वंतर भी पता है और हमें निकालना क्या है? एस बाईस। फॉर्मूला लगा लेते हैं। दो ए, ए कितना आया था? दो प्लस बाईस माइनस एक गुना डी, डी कितना है? सात। तो ये हो जाएगा ग्यारह, दो दूनी चार प्लस इक्कीस को सात से गुना कर देंगे, चार प्लस ये आप पाएंगे ग्यारह को एक सौ इक्यावन। अब इसको हम गुना कर देते हैं, एक हज़ार छः सौ इकसठ। इस प्रकार हमें एस बाईस का मान प्राप्त हुआ। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। उस एपी के प्रथम इक्यावन पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसके दूसरे और तीसरे पद क्रमशः चौदह और अठारह हैं। इसका मतलब ए तीन अठारह है और ए दो चौदह है और एन हमें दिया हुआ है इक्यावन। हमारे पास ये सूत्र है ए एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। इसमें हम लिखेंगे ए टू बराबर ए प्लस दो माइनस एक गुना डी, जो हो जाएगा चौदह बराबर ए प्लस डी। इससे हम ए का मान निकालेंगे चौदह माइनस डी, इसको हम प्रथम समीकरण ले लेते हैं। और ए तीन कितना है, ए प्लस तीन माइनस एक गुना डी, जिसको हम लिख पाएंगे अठारह बराबर ए प्लस दो डी। समीकरण एक से ए का मान रखने पर हमें प्राप्त होता है अठारह बराबर चौदह माइनस डी। देखिए चौदह माइनस डी हमने ए के स्थान पे रखा प्लस दो डी, इस प्रकार हमें डी का मान मिला चार। ठीक है, अब आगे देखते हैं। समीकरण एक में डी का मान रखने पर हमें ए का मान मिलेगा चौदह माइनस चार जो बराबर है दस के। एपी का एन पदों तक का योग का हमारे पास सूत्र है एस एन बराबर एन बटा दो, दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। इसमें हम मान रख देते हैं इक्यावन बटा दो गुना दो गुना दस प्लस इक्यावन माइनस एक गुना चार, जो बराबर होगा इक्यावन बटा दो गुना दो सौ बीस। इसको हल करने पर हम पाएंगे, ये देखिए दो से हम इसको काट देंगे तो एक सौ दस मिलेगा और इसको गुणा करके हमें मिलेगा पाँच हज़ार छः सौ दस। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। शून्य और पचास के बीच की विषम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। बहुत ही प्यारा प्रश्न है। ये देखिए शून्य और पचास के बीच, इसका मतलब आ, पहली संख्या है एक, तीन, पाँच, सात, इस प्रकार से आखिरी संख्या हमारी होनी चाहिए उनचास। ठीक है, तो हमें इनका योग निकालना है। पहले हम देखते हैं हमारे पास ए क्या है बच्चों, प्रथम पद एक, और डी क्या है, दूसरे पद में से पहला पद घटा देंगे तो दो आ जाएगा। और हमें ए एन भी पता है कितना है, उनचास। अब इससे हम पहले एन निकाल लेते हैं, वही फॉर्मूला लगाएंगे हम, ए प्लस एन माइनस एक गुना डी, उनचास बराबर एक प्लस एन माइनस एक गुना दो, ये हो जाएगा एक हम इधर ले आते हैं तो हमें मिलेगा एन माइनस एक गुना दो, अड़तालीस को दो से भाग कर देंगे क्योंकि यहाँ पे गुना है, तो हमें मिल जाएगा चौबीस बराबर एन माइनस एक, इसका मतलब एन हो गया हमारे पास पच्चीस। ठीक है, अब हम निकालेंगे एस पच्चीस।
ठीक है, पच्चीस बटा दो, दो ए, ए क्या था हमारे पास? एक, है ना, प्लस एन माइनस एक, पच्चीस माइनस एक गुना डी, डी कितना है? दो। अब देखिए पच्चीस बटा दो, ये हो गया दो प्लस चौबीस को दो से गुना करेंगे कितना आ जाएगा? अड़तालीस, अड़तालीस और दो कितना हो गया? पचास। तो पच्चीस बटा दो गुना पचास, इसको हम काट देंगे तो क्या आएगा हमारे पास? पच्चीस गुना पच्चीस हो गया छः सौ पच्चीस। समझ में आया बच्चों? अगला प्रश्न करें। चलिए, निर्माण कार्य से संबंधित किसी ठेके में एक निश्चित तिथि के बाद कार्य को विलंब से पूरा करने के लिए जुर्माना लगाने का प्रावधान इस प्रकार है। पहले दिन के लिए दो सौ रुपये, दूसरे दिन के लिए ढाई सौ रुपये, तीसरे दिन के लिए तीन सौ रुपये इत्यादि। अर्थात प्रत्येक उत्तरोत्तर दिन का जुर्माना अपने से ठीक पहले दिन के जुर्माने से पचास रुपये अधिक है। एक ठेकेदार को जुर्माने के रूप में कितनी धनराशि अदा करनी पड़ेगी यदि वह इस कार्य को तीस दिन का विलंब कर देता है? आइए बच्चों इसका हल देख लेते हैं। हमारे पास प्रथम पद क्या होगा? दो सौ रुपये, और सार्वंतर कितना होगा? पचास रुपये, क्योंकि पचास रुपये हर महीने बढ़ रहा है उसका विलंब होने के कारण। और एन कितना है? तीस। हमें तीस दिन का पता लगाना है कि कितना उसको जुर्माना देना पड़ेगा। तो एस तीस कितना होगा? तीस बटा दो गुना दो ए प्लस तीस माइनस एक गुना डी। तीस बटा दो कितना हुआ? पंद्रह। तो दो गुना दो सौ प्लस उनतीस गुना पचास, ये हो जाएगा पंद्रह गुना पाँच चार सौ प्लस चौदह सौ पचास, जिसको हल करने पर हम पाएंगे पंद्रह गुना अठारह सौ पचास, जो होगा सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास के बराबर। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। किसी स्कूल में विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षिक प्रदर्शन के लिए सात नगद पुरस्कार देने के लिए सात सौ रुपये की राशि रखी गई है। यदि प्रत्येक पुरस्कार अपने से ठीक पहले पुरस्कार से बीस रुपये कम है तो प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात कीजिए। इसमें देखिए एस सात हमें दे रखा है बच्चों, कितना? सात सौ रुपये, ठीक है। और हमें सार्वंतर कैसे पता चलेगा? सार्वंतर देखिए राशि कितनी कम होती जा रही है हर पुरस्कार में, बीस रुपये, तो माइनस बीस ले लेते हैं। और हमें कितने नगद पुरस्कार हैं? सात। ठीक है, तो हम इसमें सूत्र लगाते हैं सात बटा दो दो ए। अब ए को हम ले लेते हैं, एक्स ले लेते हैं, प्रथम पद को एक्स ले लेते हैं, प्लस सात माइनस एक गुना डी, डी कितना हुआ? माइनस बीस। देखिए सात बटा दो, ये हो गया दो एक्स, ये हमें सात सौ पता है, और प्लस छः को हम माइनस बीस से गुना करेंगे तो हमें यहाँ देखिए दो से भाग हो रहा है, इधर जाने पर गुना हो जाएगा और सात से हम भाग दे देंगे और ये हमारे पास बचेगा दो एक्स माइनस एक सौ बीस। आप देखिए सात से इसको काट देते हैं, कितना हुआ? दो सौ में एक सौ बीस हम इधर ले आए, हमारे मिला दो एक्स। इसका मतलब तीन सौ बीस को अगर हम दो से भाग कर दें तो एक सौ साठ। प्रथम पद हुआ एक सौ साठ। हमें क्या पता लगाना था? प्रत्येक पुरस्कार का मान। इसका मतलब जो पहला हमारा पुरस्कार है वो कितना होगा? एक सौ साठ रुपये। और दूसरा होगा बीस रुपये कम, तो एक सौ चालीस। तीसरा और बीस रुपये कम कर दीजिए, एक सौ बीस। चौथा हो जाएगा सौ रुपये। पांचवा हो जाएगा अस्सी रुपये और छठा इसी प्रकार हो जाएगा साठ रुपये और सातवां हो जाएगा चालीस रुपये। अब आप इसको जोड़ के देख लीजिए, ये कितना आएगा? हमें आना चाहिए सात सौ रुपये। देखिए ये सौ रुपये, ये दो सौ रुपये और इसको आप जोड़िए, हाँ बिल्कुल सात सौ रुपये आ गया। समझ में आ गया? ठीक है, अगला प्रश्न करें। एक स्कूल के विद्यार्थियों ने वायु प्रदूषण कम करने के लिए स्कूल के अंदर और बाहर पेड़ लगाने के बारे में सोचा। यह निर्णय लिया गया कि प्रत्येक कक्षा का प्रत्येक अनुभाग अपनी कक्षा की संख्या के बराबर पेड़ लगाएगा। उदाहरणार्थ कक्षा एक का अनुभाग एक पेड़ लगाएगा, कक्षा दो का एक अनुभाग दो पेड़ लगाएगा, कक्षा तीन का एक अनुभाग तीन पेड़ लगाएगा इत्यादि। और ऐसा कक्षा बारहवीं तक के लिए चलता रहेगा। प्रत्येक कक्षा के तीन अनुभाग हैं। इस स्कूल के विद्यार्थियों द्वारा लगाए गए कुल पेड़ों की संख्या कितनी होगी, यह हमें ज्ञात करनी है। है ना प्यारा प्रश्न? आइए इसको हल करते हैं। हमारे पास बारह क्लासेस हैं, तो बारह कक्षाओं के हिसाब से पहली कक्षा में पेड़ एक लगेगा और दूसरी कक्षा में दो और तीसरी कक्षा में तीन। लेकिन एक आपने ध्यान से पढ़ा होगा प्रश्न, हर एक कक्षा के अनुभाग कितने हैं? तीन। इसका मतलब आप इनको तीन से गुणा कर लीजिए तो हमारी एपी क्या बन जाएगी? तीन, छः, नौ, इस प्रकार। अब कक्षा बारहवीं, बारह को तीन से गुणा कर देते हैं, कितना आ जाएगा? छत्तीस। हमें पता लगाना है कितने पेड़ विद्यालय में लगाए बच्चों ने, ठीक है। तो एस बारह निकालते हैं हम, बारह बटा दो, दो ए, पहला प्रथम पद कितना है? तीन, प्लस बारह माइनस एक गुना, अब देखिए डी कितना होगा, दूसरे पद में से पहला पद घटा लेंगे, तीन आ गया, ठीक है। तो ये हो गया छः, ग्यारह को तीन से गुना कर देंगे, तैंतीस, और इस प्रकार हम इसकी गुना करके हम पाएंगे नौ छः चौरंजा, दो सौ तेईस। इस प्रकार कुल कितने पेड़ लगाए विद्यार्थियों ने? दो सौ चौंतीस पेड़ लगाए। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्र ए से प्रारंभ करते हुए बारी-बारी से केंद्रों ए और बी को लेते हुए त्रिज्याओं शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर, एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर वाले उत्तरोत्तर अर्धवृत्तों को खींचकर एक सर्पिल स्पाइरल बनाया गया है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। तेरह क्रमागत अर्धवृत्तों से बने इस सर्पिल की कुल लंबाई क्या है? यहाँ हम पाई बराबर बाईस बटा सात लेंगे, ठीक है। अगले पेज पे देखते हैं इसका हल।
आर एक कितना है? शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर। Are to कितना है? एक सेंटीमीटर। आर थ्री कितना है? एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो प्रथम पद हमारे पास कितना हुआ? शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर। और सार्वंतर कितना हुआ बच्चों? एक सेंटीमीटर से हम शून्य दशमलव पाँच घटा देंगे तो शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर हो गया। सर्पिल की कुल लंबाई बराबर होगी तेरह क्रमागत अर्धवृत्त को लेकर के। तो pi R one, pi plus R two, plus pi R three, plus pi R तेरह तक हम जोड़ेंगे। आप देख रहे हैं कि पाई कॉमन है तो हमने पाई को बाहर ले लिया। R one plus R two plus R three plus R तेरह तक हम लेंगे। पाई कॉमन बाहर लिया और आर वन हमारे पास कितना था? पॉइंट फाइव, फिर एक, एक दशमलव पाँच प्लस तेरह टर्म तक हम लेंगे इस प्रकार। तो पाई से हमने गुना किया तेरह बटा दो गुना दो गुना शून्य दशमलव पाँच प्लस तेरह माइनस एक गुना शून्य दशमलव पाँच। तो ये हो गया पाई को हमने गुना किया तेरह बटा दो गुना एक प्लस बारह गुना शून्य दशमलव पाँच, ये हो जाएगा छः। बारह को अगर हम शून्य दशमलव पाँच से गुना करते हैं ये छः हो जाएगा, छः में एक जोड़ा सात हो गया। तो पाई गुना तेरह बटा दो गुना सात बराबर होगा बाईस बटा सात गुना तेरह बटा दो गुना सात। अब देखिए हम यहाँ पे सात और ये सात कट जाएगा और बाईस को तेरह से गुना करेंगे तो हमें मिलेगा एक सौ तैंतालीस सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? 200 लट्ठों को ढेरी के रूप में इस प्रकार रखा जाता है। सबसे नीचे वाली पंक्ति में 20 लट्ठे, उससे अगली पंक्ति में 19 लट्ठे, उससे अगली पंक्ति में 18 लट्ठे इत्यादि। ये 200 लट्ठे कितनी पंक्तियों में रखे गए हैं तथा सबसे ऊपरी पंक्ति में कितने लट्ठे हैं ये हमें पता लगाना है। बहुत ही प्यारा प्रश्न है। सबसे नीचे वाली पंक्ति में कितने हैं? 20 लट्ठे, और उससे अगली पंक्ति में 19 और उससे अगली में 18। इसका मतलब प्रथम पद हमारे पास कितना हो गया, ये हमें पता लगाना है। ऊपर सबसे ऊपर लट्ठे कितने हैं। ए एन हमें दे रखा है 20 और ए प्लस एन माइनस एक इंटू डी हमने फार्मूला लगाया तो ए प्लस एन हमें मिलेगा 20 प्लस एक जो हुआ 21। तो ए प्लस एन हो गया 21। इसको हम आगे देखते हैं। एस एन बराबर है एन बटा दो गुना ए प्लस ए एन, ये सूत्र लगा लेते हैं। 200 बराबर है एन बटा दो गुना ए प्लस ए एन, ये हमें 200 को 2 से गुणा किया 400 बराबर n गुना a plus बीस। अब देखिए ये हमारे पास होगा एन ए प्लस बीस एन बराबर चार सौ, क्योंकि हमने a plus N को 21 लिया है तो हम यहाँ पे a के स्थान पे 21 माइनस एन रख लेते हैं और प्लस बीस एन बराबर होगा 400। इस प्रकार हमें एक द्विघात समीकरण मिलेगी, इक्कीस एन माइनस एन की घात दो प्लस बीस एन बराबर है चार सौ, जिसको हम हल करके पाएंगे एन की घात दो माइनस इकतालीस एन प्लस चार सौ बराबर शून्य। आप देखिए हमने यहाँ पे इसको दो भाग में बांटा, एन की घात दो माइनस पच्चीस एन माइनस सोलह एन प्लस चार सौ बराबर शून्य। अब देखिए इन दोनों में क्या कॉमन है बच्चों, एन, एन गुना एन माइनस पच्चीस, यहाँ पे सोलह कॉमन है तो सोलह कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, एन माइनस पच्चीस बराबर शून्य। इस प्रकार हमारे पास एन माइनस पच्चीस और एन माइनस सोलह दो हमारे पास आए बराबर शून्य के, या तो एन बराबर होगा सोलह या एन बराबर होगा पच्चीस। अब हमें देखना है एन अगर हम सोलह लेते हैं तो हमारे पास कितने लट्ठे आते हैं सबसे ऊपर पंक्ति में। अगर हम सोलह लेते हैं, जब एन बराबर सोलह है तो a plus n minus one into d बराबर बीस है, तो a plus सोलह माइनस एक गुना डी बराबर होगा बीस, या a plus पंद्रह डी बराबर है बीस। इसका मतलब a plus पंद्रह गुना एक बराबर होगा बीस, और इस प्रकार प्रथम पद सबसे ऊपर कितने आएंगे हमारे पास, a बराबर बीस माइनस पंद्रह जो है पाँच। अगर हम पच्चीस लेते हैं तब देखिए क्या होता है, a plus पच्चीस माइनस एक गुना डी बराबर है बीस, a plus चौबीस गुना एक बराबर है बीस, और a हम निकालेंगे तो उसका मान आएगा माइनस चार। क्या ये संभव है? क्या हमारे पास माइनस चार लट्ठे हो सकते हैं? नहीं हो सकते। तो ये हम लिखेंगे ये संभव नहीं है। इस प्रकार ये 200 लट्ठे 16 पंक्तियों में रखे गए हैं तथा सबसे ऊपरी पंक्ति में पांच लट्ठे हैं। समझ में आया बच्चों? चलिए अब हम गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। पहला प्रश्न, दिव्या ने एक हज़ार रुपये दस प्रतिशत वार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा कराए। क्या प्रथम वर्ष, दूसरे वर्ष, तीसरे वर्ष के अंत में मिश्र धन एक एपी बनाते हैं? अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। दूसरा प्रश्न है, ऐसी प्रथम सात संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए जो दो का गुणज है और नौ का भी गुणज है। प्रश्न तीन, किसी एपी में यदि एस एन बराबर एन गुना चार एन प्लस एक है तो एपी ज्ञात कीजिए।
अगला प्रश्न, यास्मीन पहले महीने में बत्तीस रुपये की बचत करती है, दूसरे महीने में छत्तीस रुपये की बचत करती है तथा तीसरे महीने में चालीस रुपये की बचत करती है। यदि वह इसी प्रकार बचत करती रहे तो कितने महीने में वह दो हज़ार रुपये की बचत कर लेगी? ये आपको प्रश्न हल करने हैं गृह कार्य में। आइए अब सारांश देख लेते हैं। हमने क्या पढ़ा आज? किसी एपी के प्रथम n पदों का योग Sn निम्नलिखित सूत्र से प्राप्त होता है। Sn बराबर n बटा दो गुना दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। और हमने ये भी पढ़ा, यदि n पदों वाली एपी का अंतिम पद L है तो इसके सभी पदों का योग निम्नलिखित सूत्र से भी प्राप्त किया जा सकता है। Sn बराबर n बटा दो गुना ए प्लस एल। कभी-कभी Sn को S से भी व्यक्त किया जाता है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिए, सरल बन जाएगा। धन्यवाद।